नमस्कार मेरे अजीज दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, आज से हम जो आपके NET/JRF के पिछले सालों में पूछे गए क्वेश्चन हैं उनका सेट पेपर हल करने की कोशिश करेंगे यहाँ से आज से। ठीक है दोस्तों, हम एनालिसिस करते हुए इन क्वेश्चनों को हल करेंगे और जानेंगे कि इनमें आपके लिए इम्पोर्टेंट कौन-कौन से होते हैं और कैसे आपको इन्हें हल करना चाहिए। ठीक है, और इसका जो पीडीएफ होगा वो आपको एक सेट पेपर जब पूरा हो जाएगा, यानी कि 100 क्वेश्चन का जो सेट पेपर होगा वो पूरा हो जाएगा, तो आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। इसको हम एमसीक्यू NET/JRF के नाम से एक प्लेलिस्ट बना देंगे जहां से आप आराम से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, पहले तो ये जान लीजिए कि ये आपके 2018 में जो जेआरएफ का एग्ज़ाम हुआ था, NET/JRF का सेट पेपर है, यानी 2018 एजीपी का सेट पेपर है। ठीक है, तो अगर आपके पास एजीपी की बुक है तो उसे भी आप खोल सकते हैं और मेरे साथ देखते भी चल सकते हैं। अगर नहीं है तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन Geography का जो पूछा गया था, मैंने आपको बताया था कि दो पेपर होते हैं NET/JRF में। ठीक है, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर। सेकंड पेपर जो होता है वो होता है आपके, आपने जिस सब्जेक्ट से एमए किया हुआ है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन जिस सब्जेक्ट से आपने किया हुआ है उसी, उसी विषय का आपका सेकंड पेपर होता है। तो चूंकि हम Geography का पेपर हल कर रहे हैं तो Geography आपका सेकंड पेपर है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आपका कि भू अभिनति की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी, यानी कि the concept of geosynective was propounded. ठीक है, तो इसका आंसर है वो तीसरा है। ठीक है, ये तो जनरली हमें पता चल गया, लेकिन हम इसमें और भी डिटेल से देख लेते हैं कि इसमें आपको याद क्या-क्या रखना है। ठीक है, तो जो अब पहले देख लेते हैं भूसन्नति क्या होती है। तो भूसन्नतियाँ लंबे, संकरे तथा उथले जलीय भाग होती हैं। ये आपको याद रखना है, क्योंकि यहीं पे अगर शब्द बदल दिए जाएंगे तो ये क्वेश्चन बदल जाएगा। जैसे हम यहाँ पे कहते हैं कि लंबे, संकरे तथा गहरे, ठीक है, गहरा शब्द अगर लग जाएगा तो वो किस में चला जाएगा, वो आपका घाटी कहलाएगा, यानी वैली होगा। लेकिन ये भूसन्नति है, ये क्या होती है कि लंबी होती है, संकरी और उथले जलीय भाग होते हैं, जिसमें तलछटी निक्षेप के साथ साथ तलीय जमाव भी होता, होता है। ठीक है, तलीय जमाव भी होता रहता है।
तलीय जमाव भी होता है। भूसन्नति की संकल्पना का विकास हाल तथा डाना ने किया था। देखिए यहाँ पे कंसेप्ट आपका दिया गया है, ना कि सिद्धांत। कंसेप्ट और सिद्धांत यानी कि कंसेप्ट और थ्योरी में अंतर होता है। तो संकल्पना किसने दी थी? हाल एवं डाना ने, डाना ने दी थी, ठीक है। जबकि भूसन्नति की संकल्पना को सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित हाग महोदय ने किया था। क्या नाम था उनका? हाग। यानी कि भूसन्नति की संकल्पना को सिद्धांत रूप हाग महोदय ने दिया था, ठीक है। आगे देखते हैं किया। जबकि सर्वप्रथम डाना ने 1873 में भूसन्नति नाम दिया था। ये भी आपको याद रखना है कि भूसन्नति नाम किसने दिया, तो डाना ने दिया था 1873 में। जबकि भूसन्नति की संकल्पना हाल एवं डाना ने दी थी और भूसन्नति सिद्धांत हाग महोदय ने दिया था, ठीक है। इवांस ने भूसन्नतियों में पर्याप्त भेद बताया। इसके अनुसार भूसन्नतियों में पर्याप्त भेद होने के कारण उनका एक निश्चित रूप तथा स्थिति बताना असंभव कार्य है। आगे देखते हैं। इसके बाद नाम आता है सुसर्ट का। सुसर्ट ने भूसन्नतियों में विषमताओं के कारण उन्हें कई श्रेणियों में विभाजित किया। यानी किसके आधार पर सुसर्ट ने बांटा था? विषमताओं के कारण या विषमताओं के आधार पर विभाजित किया, जिसको उन्होंने तीन वर्गों में रखा, एकल श्रेणी, बहुल श्रेणी और मध्यस्थ श्रेणी, ठीक है। विभिन्न प्रमाणों और पर्यवेक्षणों के आधार पर भूसन्नति को पर्वतों का पालना भी कहा जाता है। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि पर्वतों का पालना किसे कहते हैं, तो भूसन्नतियों को कहते हैं। कोबर ने भूसन्नतियों को पर्वत और निर्माण स्थल बताया है। यानी आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि पर्वतों का पालना किसने भूसन्नति को कहा है, तो कोबर ने कहा है। क्यों? क्योंकि उन्होंने भूसन्नतियों को पर्वत निर्माण स्थल बताया। अतः कोबर ने भूसन्नति एवं पर्वतीकरण के बीच संबंध स्थापित करने की कोशिश की है, ठीक है। इसके बाद जे ए स्टीयर्स ने कहा कि कोबर के विचार हाल एवं डाना के प्राचीन भूसन्नति परिकल्पना, जिसका आगे चलकर हाग ने संवर्धन किया, यानी कि उन्होंने क्या दिया था, सिद्धांत रूप दिया था हाग ने, ठीक है, संवर्धन किया और पर्वतीकरण पर्वतीकरण पर उनके व्यक्तिगत विचारों के सम्मिश्रण है। ये पुस्तक दोस्तों पूछी जाती है, जे एस स्टीयर्स की पुस्तक है अनस्टेबल अर्थ, यानी अनस्टेबल अर्थ किसकी पुस्तक है, जे एस स्टीयर्स की है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको काफ़ी सा, काफ़ी सारी चीज़ें निकल कर आ गई सामने। जैसा कि कंसेप्ट किसने दिया भूसन्नति का, तो हाल एवं डाना ने दिया, ठीक है। जबकि सिद्धांत रूप किसने दिया, तो हाग महोदय ने दिया।
ठीक है, अब भूसन्नति नाम किसने दिया था? तो आपको बताया गया 1873 में डाना महोदय ने दिया। ठीक है, इसके बाद इवांस ने उनमें भेद बताए। सुसर्ट ने विषमताओं के आधार पर तीन भागों में बांटा, एकल, बहुल और मध्यस्थ भूसन्नति। ठीक है, और भूसन्नतियों को पर्वतों का पालना किसने कहा? तो कोबर महोदय ने कहा था। और जे एस जे एस स्टीयर्स ने भी एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था अनस्टेबल अर्थ। ठीक है, तो इन्होंने अनस्टेबल अर्थ पुस्तक में भी इनकी व्याख्या की है। ठीक है दोस्तों, तो इन्हें आप अलग से नोट डाउन करते हुए भी चल सकते हैं या आप देखते चल सकते हैं आराम से। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि जो कोस्मोग्राफी शब्द का प्रतिपादन और उसे यूरेनोग्राफी और Geography में विभाजित किसने किया था? ठीक है, the term cosmography was coined and divided into uranography and geography. किसने बांटा था? ऑप्शन है आपके कार्ल रिटर महोदय ने। ठीक है, और और देख लेते हैं ऑप्शन कौन से हैं। इसके बाद ऑप्शन है आपके पैशिल महोदय, हम्बोल्ट महोदय और वारेनियस महोदय। ठीक है, तो इसका आंसर है आपका हम्बोल्ट महोदय ने बांटा था। ठीक है, यहाँ पे तीसरा आंसर सही है इसका, हम्बोल्ट महोदय ने बांटा था। तो अब हम हम्बोल्ट के बारे में कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको ऐसे ही पढ़ना है कि जो चीज़, जो क्वेश्चन आता है उसको एनालिसिस करते हुए आपको पढ़ते जाना है। जैसे अब हम्बोल्ट की बात हुई है तो हम्बोल्ट के बारे में अगर कुछ चीज़ें हम जान लेते हैं कि क्या-क्या उन्होंने काम किया है, क्या-क्या किया है उन्होंने। <clears throat> तो हम्बोल्ट की महत्वपूर्ण कृति कोसमास है, यानी कासमास पुस्तक किसने लिखी है? हम्बोल्ट ने लिखी है। कब? 1845 में, जो प्रकाशित हुई थी। कॉस्मोस में हम्बोल्ट की यात्राओं और खोज यात्राओं का विस्तृत वर्णन है। भूगोल विषय की विषय वस्तु का वर्णन करते समय हम्बोल्ट ने एक नया शब्द की रचना की जिसका नाम था कोस्मोग्राफी। ठीक है, तो कोस्मोग्राफी शब्द किसने दिया? हम्बोल्ट ने दिया। पुस्तक कौन सी लिखी? कॉस्मोस लिखी, जो 1845 में प्रकाशित हुई थी। दिया और उसे वर्णनात्मक खगोल विज्ञान यानी यूरेनोग्राफी तथा भूगोल और Geography में विभाजित किया, जो कि आपसे क्वेश्चन पूछा गया है ऊपर, तो उसे भी आप देख लीजिए। यूरेनोग्राफी का संबंध खगोलीय पिंडों यानी कि सेलेस्टियल बॉडीज से था, जबकि Geography का संबंध भौतिक भूगोल तक ही सीमित था, जो पृथ्वी के स्थलीय भाग का अध्ययन कर, कराता है। उनके अनुसार भूगोल पृथ्वी का वर्णन है जिसमें किसी क्षेत्र में पाए जाने वाले दृश्यों के अंतर संबंधों का वर्णन किया जाता है। तो ये आप उनकी परिभाषा भी याद रखेंगे।
हम्बोल्ट महोदय का विश्वास एकीकृत विज्ञान में था, जिसमें सभी भौतिक, वनस्पतिक और सामाजिक विज्ञान सम्मिलित रहते हैं। सार्वभौम विज्ञान का आधार उसके कॉस्मोस का मुख्य उद्देश्य था। तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि जो कॉस्मोस पुस्तक लिखी है हम्बोल्ट ने, उसका उद्देश्य क्या था? तो सार्वभौम विज्ञानों का आधार। ठीक है, उसने भूगोल को ऐसे विषय के रूप में प्रस्तुत किया जिसमें पृथ्वी दृश्यों से संबंधित रहता है। आगे देखते हैं, उसने जुसामेन हंग यानी साथ साथ लटका हुआ, तो इस शब्द को भी आप याद रखेंगे, जुसामेन हंग यानी साथ साथ लटका हुआ के विचार को प्रचारित किया था। वह इस विचार का प्रवर्तक था कि मनुष्य सर्वत्र अत्यधिक अनिवार्य रूप से लौकिक यानी पार्थिव जीवन से जुड़ा हुआ है। हम्बोल्ट आगमन विधि के प्रतिपा आगमन विधि को मानते थे, मैं विश्वास करता था और उसने अनुसंधान की अनुभाविक विधि पर बल दिया। तो आपको काफ़ी सारे पॉइंट्स निकल कर आ गए कि वह आगमन विधि को मानता था, अनुवा अनुभाविक विधि को भी मानता था। उसने जो जोसामेन हंग का विचार प्रस्तुत किया, ठीक है, और उसने कॉस्मोग्राफी कॉस्मोस पुस्तक भी लिखी अठारह सौ पैंतालीस में प्रकाशित हुई। उसने कॉस्मोग्राफी शब्द दिया और कॉस्मोग्राफी शब्द को दो भागों में बांटा, यूरोनोग्राफी और Geography. तो इन्हें आप अलग-अलग पेज बना करके नोट डाउन करते हुए चल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको इसका आंसर मिल गया होगा कि हम्बोल्ट महोदय ने दिया था कॉस्मोग्राफी शब्द, उसको दो भागों में बांटा, यूरोनोग्राफी और Geography. यूरोनोग्राफी आपके खगोल विज्ञान से संबंधित है और Geography आपके पृथ्वी, पृथ्वी के दृश्य विज्ञान से संबंधित है, यानी फिजिकल विज्ञान से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अवक्षेपण से संबंधित आइस क्रिस्टल सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? यानी ice crystal theory related to precipitation postulated. Precipitation का मतलब आपका वर्षा है, ठीक है, यानी वर्षा को और क्या कहते हो आप? अवक्षेपण कहते हो, वर्षा से आइस क्रिस्टल सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन है आपके चार, मुइर, बर्गेरान, डार्विन और बाविन। ठीक है, ये चार ऑप्शन है आपके। इसका सिद्धांत का आपका तीसरा आंसर सही है, यानी कि बर्गरान ने दिया था। आइस क्रिस्टल सिद्धांत वर्षा से संबंधित किसने दिया? बर्जरान महोदय ने दिया था। तो इसके बारे में भी थोड़ा चर्चा कर लेते हैं कि क्या था ये।
आइस क्रिस्टल सिद्धांत को मेघ अस्थिरता सिद्धांत भी कहते हैं। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। यानी अगर आपसे कोई पूछे आइस क्रिस्टल सिद्धांत तो वो बर्गरान ने दिया था, और मेघ अस्थिरता सिद्धांत तो वो भी बर्गरान ने ही दिया था। इस सिद्धांत के विकास में सर्वप्रथम 1911 में जर्मन वैज्ञा-, वैज्ञानिक वेगनर का योगदान है। ठीक है, उसके बाद 1933 में बर्जरान ने इसे प्रतिपादित किया था। बाद में फंडिसेन ने इसे संशोधन किया, अतः इसे वेगनर, बर्गरान और फंडिसेन प्रोसेस भी कहते हैं। ठीक है, समझ गए आप क्यों कहते हैं, क्योंकि 1911 में पहले वेगनर ने योगदान दिया, फिर 33 में बर्गरान ने दिया, फिर फंडिसे, फंडिसेन ने संशोधन किया, तो इसे वेगनर बर्गरान फंडिसेन प्रोसेस भी कहा जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार अस्थिर मेघ में हिमांक के नीचे तापमान होने पर जल की बूंदें तथा हिमकण यानी आइस क्रिस्टल साथ-साथ होते हैं। यानी कि जब मेघ अस्थिर होते हैं और तापमान उनका नीचे चला जाता है हिमांक से, तो जल की बूंदें और हिमकण साथ-साथ हो जाते हैं। वायु की सापेक्षिक आर्द्रता जल सतह की अपेक्षा हिम सतह पर अधिक होती है। तो ये आप दोस्तों याद रखेंगे कि सापेक्षिक आर्द्रता जल सतह पर ज़्यादा होती है कि हिम सतह पर। तो आपको याद रखना है कि वायु की अपेक्षा, वायु की सापेक्ष आर्द्रता जल सतह की अपेक्षा हिम सतह पर अधिक होती है। जब तापमान 0 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है तो वायुमंडलीय वाष्प दाब जल सतह की अपेक्षा हिम सतह पर तेजी से घटता है, जिस कारण संतृप्त वाष्प दाब हिमतल की अपेक्षा जल तल पर अधिक हो जाता है। ठीक है, इस स्थिति में तापमान माइनस फाइव डिग्री से सेल्सियस से माइनस पच्चीस डिग्री सेल्सियस जल की बूंद अतिशीतल की का वाष्पीकरण हो जाता है और वह हिमकण के चारों ओर संग्रहित हो जाती है। ठीक है, तो आप समझ गए कि जल से वाष्पीकरण हो रहा है और वाष्पीकरण होने के बाद जो आपकी बर्फ़ की, अ, क्रिस्टल है उस पर जमा हो रहा है। शनैः शनैः हिमकण बढ़ते जाते हैं और नीचे की ओर गिरने लगते हैं। जब ये 0 डिग्री सेल्सियस से अधिक गर्म वायु परत से होकर गुजरते हैं तो जल वर्षा की बूंद में बदल जाते हैं। तो समझ गए होंगे आप कि आइस क्रिस्टल सिद्धांत या मेघ अस्थिरता सिद्धांत क्या है। ठीक है, तो उसे दिया किसने था? बर्गरान महोदय ने दिया था। आपको एक कंसेप्ट याद रखना है हमेशा कि जल की बूंदों का वाष्पीकरण होता है और हिमकण पर वो एकत्रित होने लगते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि जल सतह का जो सापेक्षिक आपका आर्द्रता होती है वो कम होती है बर्फ कणों की अपेक्षा। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे।
हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्रवाल भित्ति से संबंधित निमंजन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया, यानी subsidence theory related to the coral reef was propounded. ठीक है, तो ये सिद्धांत दिया था आपका डार्विन महोदय ने। ठीक है, तो प्रवाल भित्ति संबंधित सब्सिडेंस थ्योरी किसने दी? डार्विन ने दी थी। इसकी भी व्याख्या देख लेते हैं क्या है। प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति से संबंधित निम्न सिद्धांत प्रतिपादित किए गए। प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांतों को दो श्रेणियों में रखा जा सकता है। एक तो अवतलन सिद्धांत सब्सिडेंस थ्योरी और स्थिर स्थल सिद्धांत यानी नॉन सब्सिडेंस थ्योरी, दो भागों में बांट देते हैं। पहले वर्ग के अंतर्गत यानी कि अवतलन सिद्धांत के अंतर्गत डार्विन का सिद्धांत सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, जबकि द्वितीय वर्ग के अंतर्गत मर्रे, अगासीज और डेली आदि के सिद्धांत उल्लेखनीय हैं। प्रवाल भित्ति की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत, इन्हें दोस्तों आपको याद रखना है हमेशा, जब भी आपके सामने क्वेश्चन आता है तो इसे आपको बार बार रिवाइज भी करना है। तो कौन-कौन सिद्धांत हैं देख लेते हैं। डार्विन का अवतलन सिद्धांत यानी सब्सिडेंस थ्योरी जो पूछी गई है क्वेश्चन में, इसका प्रतिपादन 1837 में और संशोधन 1842 में किया गया। मर्रे का स्थल सिद्धांत, स्थिर स्थल सिद्धांत, तो ये भी आपको याद रखना है कि स्थिर स्थल सिद्धांत मर्रे ने दिया था, जबकि हिमानी नियंत्रण सिद्धांत डेली महोदय ने प्रतिपादित किया था 1915 में। ठीक है, इसके बाद डार्विन ने भी कुछ विचार दिए। डार्विन ने जो अवतलन सिद्धांत दिया था उसमें उन्होंने क्या कहा है देख लेते हैं। ब्रिटिश प्रकृति विज्ञानी, ये आपको याद रखना है कि डार्विन कहाँ के थे, तो ब्रिटेन के थे, और वो था, थे क्या, प्रकृति विज्ञानी थे। चार्ल्स डार्विन ने प्रवाल भित्तियों के अध्ययन के बाद ये पाया कि यद्यपि प्रवाल छिछले सागर में ही जीवित रह सकते हैं, छिछले मतलब जिनकी गहराई, जिस सागर की गहराई कम होती है, तथापि उनसे निर्मित भित्तियां अत्यधिक गहराई तक पाई जाती हैं। यानी वो कह क्या रहे हैं कि जो प्रवाल हैं वो जीवित तो छिछले सागर में रहते हैं, लेकिन जो प्रवाल भित्तियां हैं वो कहाँ पाई जा रही हैं, अत्यधिक गहराई में पाई जा रही हैं। इस विरोधाभास को सुलझाने हेतु उन्होंने स्थल या द्वीप जिस पर प्रवाल बनते हैं वह स्थिर न होकर स्थिर न होकर उसमें अवतलन होता है। अवतलन का मतलब लगातार धसाव होता है, तथा क्रमिक रूप से प्रवाल भित्ति, अवरोधक प्रवाल भित्ति तथा एटॉल भित्तियों का विकास होता है। तो प्रवाल भित्तियाँ आपकी कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की, अवरोधक प्रवाल भित्ति, ठीक है, एटॉल और प्रवाल भित्ति। यानी भित्तियाँ आपकी तीन प्रकार की हो गई, प्रवाल भित्ति, अवरोधक भित्ति और एटॉल। ठीक है, तो दोस्तों आप ये देख लेंगे सिद्धांत इनके द्वारा जो दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, गुटेनबर्ग असंतता किसके बीच पाई जाती है? यानी Gutenberg discontinuity is found between the, किन के बीच में पाई जाती है? ठीक है, आपके ऑप्शन है क्रस्ट या मेंटल के बीच और मेंटल और कोर के बीच, ठीक है, और कौन सा ऑप्शन है? ऊपरी क्रोड और निचले क्रोड के मध्य, यानी अपर कोर और लोअर कोर के मध्य, या ऊपरी प्रवार और निचला प्रवार के मध्य। ठीक है, तो आपका आंसर जो सही है वो दूसरा सही है, यानी किनके बीच पाई जा रही हैं ये? मेंटल और कोर के मध्य पाई जाती है गुटेनबर्ग असंबद्धता। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आपकी पांच प्रकार की असंबद्धताएं होती हैं, कोनराड, ठीक है, मोहे, पहली है कॉनराड, दूसरी है मोहे, तीसरी है रेप्ती, ठीक है, फिर चौथी है आपकी गुटेनबर्ग और पांचवी है आपकी लेहमैन। ये पांच प्रकार की आपकी असंबद्धताएं पृथ्वी के धरातल से नीचे जाए जाने पर पाई जाती हैं। ठीक है, अब इसकी व्याख्या देख लेते हैं। असंबद्धता या असंतता यानी डिसकंटिन्यूटी चट्टानों के घनत्व एवं लहरों की गति में अंतर को प्रदर्शित करती हैं। ठीक है, ये आपको बता याद रखना है कि चट्टानों के घनत्व और लहरों के बी लहरों की गति में संबंध बताती हैं एक तरीके का। ठीक है, लहरों की गति चट्टानों के घनत्व के अनुसार समानुपाती होती है। ठीक है, ये हमने कई बार आपको बताया है कि धनात्मक संबंध, ऋणात्मक संबंध, समानुपाती, विद्युत क्रमानुपाती, ये सब चीज़ें क्या होती हैं। तो यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे चट्टानों का घनत्व बढ़ता जाता है, लहरों की गति भी बढ़ती जाती है, इसीलिए समानुपाती होता है। अर्थात पृथ्वी के अंदर जाने पर चट्टानों का घनत्व बढ़ता जाता है और घनत्व में वृद्धि दबाव और चट्टानों के पदार्थ के अनुसार होता है। निचली मेंटल और बाह्य कोर की विभाजक सीमा को गुटेनबर्ग असंबद्धता या विचर्ट असंबद्धता कहते हैं। ठीक है, तो गुटेनबर्ग असंबद्धता का दूसरा नाम क्या है? विचर्ट असंबद्धता। और किनके मध्य? मेंटल और बाह्य कोर के विभाजक सीमा। ये यह धरातलीय सतह से नीचे 2900 किलोमीटर की गहराई पर होती है। निचली मेंटल का घनत्व 5.5 से बढ़कर 10 हो जाता है, जिस कारण भूकंपीय लहरों की गति में अचानक वृद्धि हो जाती है, यानी कि 13.6 किलोमीटर सेकेंड हो जाती है। पृथ्वी के विभिन्न भागों में पाई जाने वाली कुछ और भी असंबद्धताएं हैं, उन्हें भी आप याद रखिए हमेशा। ऊपरी यानी कि बाह्य क्रस्ट और निचले क्रस्ट यानी आंतरिक क्रस्ट के बीच कोनार्ड असंबद्धता, निचला क्रस्ट और ऊपरी मेंटल के बीच मोहोविशिक असंबद्धता, ऊपरी मेंटल और निचले मेंटल के बीच रेप्टी असंबद्धता, ऊपरी कोर और निचले कोर के बीच लेहमान असंबद्धता पाई जाती है। तो ये भी आप याद रखेंगे। <clears throat> कि आपकी पृथ्वी का अगर ये आप चित्र बनाओगे तो आप पाओगे कि इसमें क्रस्ट है, मेंटल है और कोर है। क्रस्ट को दो भागों में बांटा गया है, अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट, ठीक है। मेंटल को भी दो भागों में बांटा गया है, अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट, ठीक है। और कोर को दो भागों में बांटा गया है, आउटर कोर और इनर कोर, ठीक है। तो आउटर <clears throat> जो आपका अपर क्रस्ट है और लोअर क्रस्ट के मध्य कोनराड असंबद्धता, लोअर क्रस्ट और अपर मेंटल के मध्य <clears throat> मोहे असंबद्धता, अपर मेंटल और लोअर मेंटल के मध्य रेपती असंबद्धता, ठीक है। और निचला मेंटल यानी कि लोअर मेंटल और अप आउटर कोर के मध्य गुटेनबर्ग, और आउटर कोर और इनर कोर के मध्य लेहमैन असंबद्धता पाई जाती है। तो ये आपको बार बार <clears throat> चीज़ों को रिवाइज करते रहना है, जिससे ये चीज़ें आपके याद हो जाएं आसानी से। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, नदी समतल की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी, यानी the concept of peneplain was propounded by, किसने दिया था, ठीक है। तो नदी समतल की अवधारणा किसने दी थी, तो इसमें नाम आता है आपका क्रिकमे का। The concept of peneplain, देखो पैनी प्लेन अलग है और पैन प्लेन अलग है, तो पैन प्लेन किसने दिया, क्रिकमे ने दिया था। ये आप याद रखेंगे क्योंकि आपको कई प्रकार के प्लेन यहाँ पे देखने को मिलेंगे, peneplain, pan plain, fan plain, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, ये पैन प्लेन है, यानी पैन प्लेन किसने दिया, क्रिकमे ने दिया। पैन प्लेन क्रिकमे का है, और पेनी प्लेन यानी पेनी प्लेन डेविस का है, डब्ल्यू एम डेविस का है, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। चलो व्याख्या देख लेते हैं। सर्वप्रथम स्कॉटिश भूगोलवेत्ता जेम्स हटन ने 1785 में भूविज्ञान के क्षेत्र में चक्रीय पद्धति का अवलोकन किया था, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। जैसे आपसे पूछा जाता है कि चट्टान चक्र की संकल्पना किसने दी थी, तो वह आपकी दी थी जेम्स हटन महोदय ने, क्योंकि आपको बताया जा रहा है कि चक्रीय पद्धति प्रतिपादित की। उनके अनुसार ना तो आदि का कोई लक्षण है और ना अंत का कोई भविष्य है। तो यह भी आपसे पूछा जाता है कि ये किसने कहा था कि ना तो आदि का कोई लक्षण है और ना अंत का कोई भविष्य है, इसे भी आप रखेंगे, जेम्स हटन ने कहा था। अंततः पृथ्वी के इतिहास का चक्रीय प्रकृति की संकल्पना में परिणत हो गया और इसी आधार पर उन्होंने एक रूपतावाद के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो अगर आपसे पूछे कोई कि एक रूप एक रूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया, तो जेम्स हटन ने दिया था, ठीक है।
आगे चलकर अमेरिकी विद्वान विलियम मॉरिस डेविस ने अपरदन चक्र की संकल्पना का प्रतिपादन किया। ठीक है, तो अपरदन चक्र की संकल्पना डेविस ने दी थी, लेकिन चट्टान चक्र की संकल्पना जेम्स हटन ने दी थी। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में दिया था। इन्होंने भौगोलिक चक्र का नाम दिया, यानी कि डब्ल्यू एम डेविस ने जो अपरदन चक्र का सिद्धांत दिया था उसे भौगोलिक चक्र नाम दिया। ठीक है, कुछ और भी काम देख लेते हैं। डब्ल्यू एम डेविस के काम, इन्होंने पेनी प्लेन शब्द दिया। देखो पेनी प्लेन अलग है, पैन प्लेन अलग है। पैन प्लेन आपका दिया था क्रिकमे ने दिया था, लेकिन पेनी प्लेन डेविस ने दिया था। भौगोलिक चक्र डेविस ने दिया। शुष्क अपरदन चक्र भी डेविस ने दिया। डेविस का त्रिकूट ये डेविस का ही है। डब्ल्यू एच पेंक महोदय ने क्या किया, मॉर्फोलॉजिकल सिस्टम दिया था इन्होंने, या मॉर्फोलॉजिकल एनालिसिस, इसे दोनों सिद्धांत कहते हैं, ये भी दिया था। ठीक है, कास्ट अपरदन चक्र, कास्ट अपरदन चक्र से तीन लोग संबंधित हैं, बीडी 1911, स्वीजिक 1918, सैंडर्स 1921। ठीक है, पैन प्लेन किसने दिया, क्रिकमे ने दिया था 1933 में। इन्हें आप दोस्तों एक जगह नोट डाउन करते हुए भी चल सकते हो, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इसके, इसे नोट डाउन करते चलिए। ठीक है, देखिए पैन प्लेन क्रिकमे ने दिया, पेनी प्लेन डेविस ने दिया, लेकिन पेडी प्लेन एलसी किंग ने दिया था, ये भी आप याद रखेंगे 1948 में। अफ्रीका के शुष्क एवं सवाना प्रदेश के स्थल रूपों के विकास हेतु था पेडी प्लेन, पेडी प्लेन। ठीक है, सवाना अपरदन चक्र पफ एवं टॉमस ने दिया उन्नीस में। परिहिमानी अपरदन चक्र पेल्टियर ने दिया था 1950 में, ये भी आप याद रखेंगे। गतिक संतुलन सिद्धांत स्ट्रालर ने दिया। गतिक संतुलन सिद्धांत स्ट्रालर उन्नीस सौ बावन, हैक 1960 और चोले उन्नीस सौ बासठ, यानी इन तीनों ने मिलकर गतिक संतुलन सिद्धांत दिया था। तो आप समझ गए कि पेनी प्लेन डेविस ने दिया, पैन प्लेन क्रिकमे ने दिया और पेडी प्लेन एलसी किंग ने दिया था। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, आनत शैल स्तर पर क्षैतिज रेखा की दिशा को क्या कहा जाता है? The direction of horizontal, horizontal का मतलब होता है क्षैतिज, ठीक है, और वर्टिकल का मतलब होता है लंबवत। Horizontal line on a inclined rock strata is termed as, इसे क्या कहते हैं? ठीक है, तो इसे हम क्या कहते हैं? नतिलंब कहते हैं। ठीक है, यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे ये धरातल है, इसके ऊपर अगर कोई चट्टान है तो इसका झुकाव क्या है, इस झुकाव को क्या कहते हैं, इसी की बात कर रहा है वो, तो इसे नतिलंब कहते हैं। इस चित्र में भी आप देख सकते हैं नतिलंब को दिखाया गया है, नतिलंब के अलग-अलग भाग भी दिखाए गए हैं। ठीक है, ये ऊर्ध्व ऊर्ध्वपात खंड है, स्ट्राइक या नतिलंब है ये, ठीक है। यहाँ झुकाव बताया जा रहा है, नी, इसके नीचे एक लाइन है जिससे ये चट्टान देख सकते हैं आप कि ये झुकी हुई है, तो 60 डिग्री झुकी हुई है, इसी को हम नतिलंब कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपको याद रखना, ऊपर भी कुछ लिखा गया है कि अविलता धारा यानी ट्रिब्यूटरी करेंट्स, अविलता धारा सिद्धांत किसने दिया है, यानी कि ट्रिब्यूटरी करंट थ्योरी किसने दी है, तो डेली महोदय ने दी है, तो ये भी आप याद रखेंगे। आगे देखते हैं, एक क्वेश्चन आपका ये है, अंतः समुद्री कैनियन के उद्गम पर अविलता धारा सिद्धांत किसने दिया, के प्रतिपादक कौन थे, यानी कि ट्रिब्यूटरी करेंट्स थ्योरी किसने दी है, तो ऊपर आपको बताया डेली महोदय ने दी है, ठीक है। अब इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं थोड़ा। अनेक विद्वान Davis, Ritter, Daly, Tagier, Smith, Peedie, Tusk, Lawson, Buchanan आदि के अनुसार तट की ओर चलने वाली तीव्र हवाओं के कारण तट के पास अपार जलराशि एकत्रित हो जाती है, जिसमें एक पंख मिली होती है। तट के पास अत्यधिक जलराशि एकत्रित होने के कारण सागर की ओर अंतःसागरीय तरंगें चलने लगती हैं। अंतःसागरीय तरंगें मतलब नीचे से चलने लगती हैं। जैसे मान लीजिए ये तट है, यहाँ से जलराशि आकर के यहाँ पे इकट्ठी हुई, तो यही जलराशि नीचे पर नीचे से होते हुए नीचे से चलने लगती है, तो अंतःसागरीय तरंगें चलने लगती हैं। इसके साथ पंख आदि मिली रहती है। इस तरंग को पंख धारा भी कहते हैं। इन तरंगों द्वारा ही अंतःसागरीय कंदराओं का निर्माण होता है, ठीक है। तो अब डेली क्या कहते हैं, क्योंकि इन्होंने अविलता धारा सिद्धांत दिया था। डेली के अनुसार हिमानीकरण के समय सागर तल में गिरावट के कारण मग्न तट के पदार्थों का सागरीय तरंगों द्वारा अपरदन होता है। परिणामस्वरूप सागरीय जल का गंदलापन बढ़ता जाता है तथा उसका घनत्व अधिक हो जाने से सागरोन्मुख पंख तरंग का आविर्भाव होता है। तरंग मतलब अंतःसागरीय तरंग, पंख तरंग मतलब अंतःसागरीय तरंग का आविर्भाव मतलब विकास होता है। ये तरंगें मग्न तट तथा मग्न ढाल पर अपरदन द्वारा कैनियन का निर्माण करती हैं। कैनियन आपको पता है कि वी आकार की घाटी, आई आकार की घाटी, कैनियन, गार्ज, ये नदी बनाती है, ठीक है। तो ऐसे ही कैनियन कुछ मग्न तटों पर भी पाए जाते हैं। जो महासागरीय उच्चावच होते हैं उसमें हमने पढ़ चुके हैं कि मग्न तट और मग्न ढाल क्या होते हैं।
ठीक है, तो बुचानन क्या कहते हैं कि भूकंप अथवा ज्वालामुखी के उद्भेदन से उत्पन्न तरंगों के अपरदनात्मक शक्ति का कैनियनों के निर्माण हेतु उत्तरदायी माना जाता है। क्वेनन क्या कहते हैं, उन्नीस सौ बावन में कैनियनों के निर्माण हेतु नदी घाटियों के निमज्जन को बताया। उनके अनुसार कुछ निर्माण भूस्खलन तथा पंख तरंग द्वारा भी संभव होता है। ठीक है, इसके बाद कैनियन से संबंधित कुछ सिद्धांत भी दिए गए हैं कैनियन के निर्माण से संबंधित, जैसे पटल विरूपणी सिद्धांत यानी डियोस्ट्रोप थ्योरी, इसे de Andrade, Lavan, de la Roche, Poni, Gregory, Yamasaki, Jensen, Borchardt आदि ने मिलकर के दिया। दोस्तों इन नामों को आप याद रखेंगे तो कभी-कभार पूछ लिया जाता है कि पटल विरूपणी सिद्धांत से किस विद्वान का संबंध नहीं है, तो अगर आपको इसके सारे आंसर पता होंगे, नाम पता होंगे, तभी आप इसे सही भी कर पाएंगे। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। भूपृष्ठीय अपरदन सिद्धांत यानी कि सुबैरियल इरोजनल थ्योरी, ये डाना और शेपर्ड हॉल ने प्रतिपादित की थी। अंतःसागरीय घनत्व तरंग सिद्धांत यानी सबमरीन डेंसिटी करंट थ्योरी सैलिल और फ्लोरेल ने दी थी, तो ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि पैटरनास्टर झील क्या है। पैटरनास्टर लेक्स आर हिमनदीय सोपानों पर, lakes formed on glacial stairway, ज्वालामुखी उत्पादित झीलें, लेक्स हैविंग वोल्केनिक ओरिजिन, समुद्री अपरदन द्वारा जल के उथले उथले से उथल उथले क्षेत्र से बनी झीलें और नदी विसर्पण से कटी अर्धचंद्राकार झीलें। तो दोस्तों आपको जो आपके अपरदन के छह कारक हैं, जैसे बहता हुआ जल जिसे हम नदी शामिल करते हैं, पवन हो गई, हिमानी हो गई, परिहिमानी, भूमिगत जल और सागरीय लहरें, ये अपरदन के आपके छह कारक हैं। तो इनके द्वारा, इन सभी कारकों के द्वारा बनाई गई अपरदनात्मक और निक्षेपणात्मक यानी इरोजनल और डिपोजिशनल स्थलाकृतियाँ आपको पता होनी चाहिए, तब आप इसका आंसर आसानी से बना ले जाएंगे, बता ले जाएंगे। ठीक है, जैसे ये पैटरनास्टर झील है तो ये बनती है हिमानी से, बर्फ़ से अगर बनती है तो जाहिर सी बात है कि अब आप, आप इसका आंसर तुरंत बता दोगे कि हिम नदी सोपानों पर बनती है, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, देख भी सकते हैं आप। हिमनदों द्वारा निर्मित दैत्याकार हिम सोपानों में प्रत्येक सोपान के आधार पर निर्मित गर्तों में जल एकत्र हो जाने से निर्मित झील को पैटरनास्टर झील कहते हैं। ऊपर से नीचे जाने पर लगातार झीलों की माला बन गई, बन गई है। इस तरह की झीलों के क्रम को मालाकार झील या बेडेड लेक भी कहते हैं, बीडेड लेक्स भी कहते हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि भूतकाल भूतकाल की कुंजी वर्तमान है या वर्तमान काल की कुंजी भूतकाल है, बात एक ही है, ठीक है। यह वाक्यांश किस अवधारणा से संबंधित है? The present in the key to the past, this phrase is related to the concept, ठीक है। तो यह एकता एक रूपतावाद से संबंधित है। देखो हमने पहले जो व्याख्या बताई है आपको कि एक रूपतावाद का सिद्धांत किसने दिया था, तो जेम्स हटन महोदय ने दिया था, यानी यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म। यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म कंसेप्ट किसने दिया था, तो जेम्स हटन ने दिया था 1785 में, ठीक है। और उन्होंने ये भी बताया था कि ना तो आदि का पता है, ना अंत, ना आदि का कोई लक्षण है, ना अंत का कोई भविष्य है, ये भी बताया था। उन्होंने सर्वप्रथम चक्रीय पद्धति को बताया था, यानी चट्टान चक्र की संकल्पना दी थी उन्होंने, ठीक है। तो इसकी भी व्याख्या देख लेते हैं हम। पृथ्वी की आयु को कुछ हजार वर्षों में आंकने वाला आकस्मिकवाद या प्रलयवाद यानी कैटास्ट्रोफिज्म के विरोध स्वरूप 18वीं शताब्दी में स्कॉटिश भूगोलवेत्ता, स्कॉटिश मतलब स्कॉटलैंड के थे, ठीक है, स्का-, स्कॉटिश भूगर्भवेत्ता जेम्स हटन ने सत्रह सौ पचहत्तर, पचासी में सॉरी के साथ एक रूपतावाद सिद्धांत यानी यूनिफॉर्मिटेरियनिज्म का उदय होता है। इन्होंने वर्तमान भूत की कुंजी है, देखिए यहाँ पे सेंटेंस बदला हुआ है, वर्तमान भूत की कुंजी है और वहाँ पे क्या कहा गया है कि भूतकाल की कुंजी वर्तमान है। देखो चीज़ एक ही कही जा रही है लेकिन शब्दों का हेरफेर कर दिया गया है, तो ये भी आप थोड़ा दिमाग में अपने रखिएगा आप, ठीक है। जबकि उनका कथन था वर्तमान भूत की कुंजी है तथा ना आदि का पता है ना अंत का कोई भविष्य, ये दोनों कथन आपको याद रखने हैं, ये बहुत पूछे जाते हैं। मौलिक संकल्पना का प्रतिपादन किया। मॉडर्न जियोलॉजी के आधारभूत सिद्धांत वर्तमान समय में, यानी कि जो आपका एक रूपतावाद सिद्धांत है वो था क्या बेसिकली, उसे आप देख लीजिए। एक रूपतावाद सिद्धांत के अनुसार वर्तमान समय में जो भी भूगर्भिक प्रक्रम तथा नियम कार्यरत हैं वे ही समस्त भूगर्भिक इतिहास में भी कार्यरत थे, परंतु उनकी तीव्रता में अंतर था। यानी आज जैसे भूकंप और ज्वालामुखी के उदय होने के जो कारण हैं और उसके जो परिणाम हैं वो सेम है, जो नियम है वो सेम है बिल्कुल, लेकिन उनकी तीव्रता में अंतर था, अंतर है। यानी पहले वो बहुत तीव्र आ सक आते थे या अब तीव्र आते हैं, उनमें अंतर होता है। तो यही आपका एक रूपतावाद का सिद्धांत था। आगे भी कुछ देख लेते हैं। एक रूपतावाद के रूप में किया गया। आगे चलकर हटन के दो प्रमुख शिष्य, जो शिष्य थे, चेले थे, जॉन प्लेफेयर तथा सर चार्ल्स लेल ने एक रूपतावाद संकल्पना का विस्तारण किया, यानी कि उसे आगे बढ़ाया था, ठीक है। तो इसे आप देखते चलिए या नोट डाउन भी करते हुए आप चल सकते हैं आराम से, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों आज हम इन्हीं दस क्वेश्चनों पर बात करते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो जब लेकर आएंगे तो उसमें हम और, और क्वेश्चनों पर आठ दस क्वेश्चन लेकर के उसका पूर्णतः एनालिसिस करते हुए उसका अध्ययन करेंगे, ठीक है, ताकि चीज़ें आपको आसानी से समझ में भी आए कि आपको पढ़ना कैसे है, याद कैसे करना है, रिवीजन बार बार इन चीज़ों का कैसे करना है आपको, ठीक है। तो ये भी आप देखते हुए चलिए। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और कुछ प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।